हेलो दोस्तो कैसे आप सब उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे से होंगे दोस्तो अगर आप याकुद कर सीम इस्तेमाल करते हैं तो आपको मैं एक सेटिंग बताने वाला हूं वो सेटिंग आपको लाजिम कर लेना चाहिए अगर आपको सेटिंग नहीं करते हैं तो आपक कर लिए क्योंकि मैं आपके रिए हमेशा इसी तरह का इंट्रेस्टिंग यूसफुल वीडियो बना के अपलोड करते रहता हूं तो चलिए आदे रही नहीं करते हैं शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं कि वो कौन सा सेटिंग है जो आपको लाजिम करना चाहिए ओके दोस्तों आपको याकूत अप्लिकेशन में कौन सा सेटिंग करना इस चीज़ को बताने के लिए पहले मैं याकूत अप्लिकेशन ओपन कर लेता हूं जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे याकूत सीम का और तीन दिन का वालिटी वाकी है और इसमें मेरा डाटा जो है साथ जीबी के आसपास बैलेंस है जैसे दोस्तों याकूत का यह पैकेज 100 रियाल में 50 जीबी था लेकिन मुझे 50% डिसकॉंट मिलने के बाद यही पैकेज मैंने 50 रियाल में लिया था दोस्तों आपको मालूम होगा आप जब याकूत का पैकेज पर्चेस करते हैं तो आपको उ इसमें अगर मेरा जीबी खतम हो जाता है या फिर वालडीटी खतम हो जाता है तो यह सिम जो है और जब यह पैकेज आटोमेटिक रियनवल हो जाएगा तो जो पैकेज मैंने 50 रियाल में लिया था उसी पैकेज के मुझे फुल पेयमेंट करना पड़ेगा मतलब कि 100 रियाल इसके बाद manage package and promo codes पर click करें अभी इस arrow के निसान पर click करें तो दोस्तों यह रहा rain wall status आप जब याकुत का application अपनी mobile में install करते हैं तो यह setting always mode में on रहता है तो आपको इसे off करना होगा जैसे कि आप देख सक रहे हों दोस्तों यहाँ पर so हो रहा है इसका मतलब है जब मेरा package तीन दिन के बाद खतम हो जाएगा चौथे दिन अपने आप आप आटोमेटिक रेनवल हो जाएगा और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया अगर यह आटोमेटिक रेनवल होता है तो क्या नुकसान होगा तो अगर आप आटोमेटिक रेनवल नहीं चाहते हैं इस सेटिंग को आफ करना चाहते हैं तो आप सिंपल आप इस बटन पर किलिक करें और इसके बाद यस टर्न इट आफ पर किलिक कर दें इस तरह से आपका आटोमेटिक रेनवल का सेटिंग आफ हो जाएगा अगर आप याकूत का सिंप 50% डिसकॉर्ण साथ लेना चाहते हैं या आप उसे रेनवल करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के एक बाद जरूर से देखें इस वीडियो मैंने आपको बताया आप याकूत का सिंप कैसे 50% डिसकॉर्ण के साथ ले सकते हैं या फिर आप उसे रेनवल कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजेगा अगर आपको मान में कोई डौट है अगर आपको पुछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं आपका कमेंट कर जितना जल्ली हो सकेगा रिप्लाइब करूँगा दोस्तों जल्दी मिलता हूँ आपसे किसी दिसे टॉपिक के वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक कियर